हेलो दोस्तो आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है फिर से मेरे चैनल पर सुबह सुबह मैं बैट करी हूँ सबजिया काटने और जल्दी जल्दी काम खतम करना है सारा दिन बहुत काम रहता है आज मैं बना रही हूँ लोकी के चिलके की सबसी यह शायद बहुत लोग नहीं जानते होंगे कि लोकी का चिलका होता है उसको भी खाया जा सकता है जो कच्छा वाला लौकी होता ना उसका छिलका काफी नरब होता है तो उन छिलको को लिया जाता है इसमें तो उन छिलको को मैं भी अच्छे से पतला पतला काट रही हूँ एकदम पतला पतला काटना है आपको तो इसके साथ मैं आलू भी डालूंगी आलू भी वैसे ही लंब अब चिल्लूंगे आलू, आलू डालूंगे इसमें आज का मौसम काफी अच्छा है और मेरे पौधे अभी छोटे छोटे ही है, पौधों का ज्यादा ख्याल नहीं रख पाती हूं, सारा दिन काफी बीजी रहती हूं इसलिए और ये थोड़ा बहुत ग्रीनरी देखें मुझे बहुत अच्छा लगता है, ये पके हुए कठल के दाने, ये हम लोग सबसी में खाते हैं, पताने आप लोग खाते होंगे की नहीं, खाने में काफी टेस्टी होता है, और देखिए बात दल्चाय हूए है, सुबह सुबह इतना अच्छा मौसम है, बचपर में मेरा फ अगर आप लोग को पता होगा, तो प्लीज मुझे कार्ण में बताईगे का, जींगे हम लोग बिंगॉली में कहते हैं इसको, ये जींगे से बहुत अच्छी सबजी मिनती है, पेट के लिए काफी अच्छा होता है, वो ठंडा होता है, अब हम लोग सबजीयों को धोलेंग कराई गरम करेंगे, मैं थोड़ा चेक कर लेता हूँ कि कराई गरम हुआ है किनी हाथ से, तो अब कराई गरम होने के बाद ही सबजी डालना चाहिए, वरना वो लग जाती है नीचे से, तो पहले हम लोग लोग के जो शीटे हों की सबजी उसको फ्राइ करेंगे, तो मैं इसमें कलाउंजी डाला है मैंने तड़के में, बस कलाउंजी से ही फ्राइ करेंगे, मेरी भाजी रेदी है, यह आप लोग भी घर में ट्राइ कीजिएगा, अच्छा लगता है, और छिलके में भी काफी गुन होता है, अगर आप लोग को पता होगा, चिलको में भी काफी पोशन होता है, सोहं को सुबह सुबह पढ़ने बिठा दिया है, काफी दुनों से ठीक से पढ़ाई नहीं हो रही है, इसलिए सुबह सुबह बिठा दिया है उसको पढ़ने के लिए, सोहं के लिए मुझे डाल बनानी पड़ती है इसलिए मैं उड़त डाल बना रही हूँ आज बाहर का मौसम काफी सुहाना हो चुका है काफी अच्छी हवा आ रही है मेरी डाल भी बन चुकी है अब सोहं के लिए मुझे डाल बनानी पड़ती है कभी कभी हम लोग थुरा स्पाइसी खाना खाते है तब थुरा सा दाल होने से उसके लिए अच्छा हो जाता है अब हम लोग चींगे की सब की बनाएंगे तो मैं यह टोटली वेज बनाऊंगी इसलिए मैंने अद्रक और स्मेजीरा पाउडर डानूंगी सिर्फ मेरी सास वेज काते से लिए पहले वेज का आइटम बन जाता है फिर हम लोग नॉन वेज बनाते है हल्दी पाउडर खतम है अब चिकरना पर अपर हल्दी है या नहीं घर पर हाह मिल गया मुझे नहीं पर साबुड जीरा मिला जीरा पाउडर मिल गया और यहां पर हल्दी पाउडर भी मिल गया चलो वढ़ना फिसे मान मुझे बोलना परता हजबन को की बाजार relative को तो इसमें मैं तो आप हल्दी डाल दूँगी सोवंग के लिए अलग से उठा के रखा है सबजी अब हम लोग मेर्ची को इसमें जो मेर्ची डाला था उसको पेस्ट कर देंगे तिखी वाली सबजी रेडी है ये बच्चे होने से हमें ऐसे ही करना पड़ता है मैंने सारा बटन भी धो लिया है काम के बाद अब लास्ट एक काम बचा है ये है मिर्ची को थोड़ा ठीक करके रखना है मिर्ची का मैंने डंधल निकाल के अब इसको अच्छे से एक मिस्पोपर से रैप करके इसको फ्रिज में डाल दूंगी तो ये बहुत दिनों तक ऐसे ही ताजे रहेंगे अभी शाम का वक्त हो गया है अब सोहंग को मैं थोगा सा दूद पिलाओंगी ये रहा दूद और सैलक सैलक वो अभी खाना नहीं पसंद करता है लेकिन सैलक बजग गया था और बहुत दिनों से वो खाता ही नहीं है इसलिए आज दूद के साथ उसको दूँगी अच्छे से मिला लिया अब चलते है लो सोहंग अब क्या लेके बैट गया है अभी खाने का टाइम है उसके पापा उसके लिए रत लेके आया है अभी जो रत गया ना तो और तभी रत लाए थे काफी सुंदर है छोटा सा सोहंग के लिए एकदम पर्फेक्ट है तो दोस्तों आज का ये दिन मेरा ठीक था की बीता और आप लोग को कैसे लगा ज़रूर कमेंट में बताएगा और मेरे नेक्स्ट ब्लॉग का इंतजार करते रहिए मैं आप लोग को मिलूगी मेरे नेक्स ब्लॉग बे तब तक के लिए टाटा एंड गुट बाई